Bollywood जहां पहले ही साउथ का रीमेक film बनाने के लिए बदनाम है, वहीं अब दूसरों के स्टोरी लाइन को भी चोरी करने के जुर्म में कोर्ट में घसीटा जा रहा है। शाहिद कपूर की film Jersey के रिलीज होने से पहले ही अब इस पर Writer Rupesh Jaiswal ने चोरी का मुकदमा दायर कर दिया है। दरअसल शाहिद कपूर की film Jersey 22 अप्रैल को रिलीज होने जा रही है, लेकिन लेखक Rupesh Jaiswal ने इससे पहले ही Jersey की कहानी पर copyright के उल्लंघन का दावा कर दिया है। लेखक Rupesh Jaiswal का कहना है कि उन्होंने 2007 में कथित तौर पर फॉर्मर film राइटर्स एसोसिएशन के साथ द वॉल नामक एक स्क्रिप्ट रजिस्टर करवाई थी और अब उसी स्क्रिप्ट की कॉन्सेप्ट, स्टोरी और आइडिया को हिंदी film Jersey में अवैध रूप से चोरी कर दिखाया गया है। Rupesh Jaiswal ने कहा कि इससे पहले भी उनकी स्टोरी को तेलुगु film में भी दिखाया गया था और अब हिंदी में भी उसे बनाया गया है। Rupesh Jaiswal ने ये भी दावा किया कि हिंदी film इंडस्ट्री ने तेलुगु इंडस्ट्री के साथ मिली भगत की है ताकि वे रॉयल्टी का भुगतान करने से बच सके। Writer Rupesh ने film Jersey को लेकर अपनी अर्जी में ये भी मांग रखी है कि इस film को थिएटर या किसी भी अन्य प्लेटफॉर्म में रिलीज ना होने दी जाए। पहले ही शाहिद कपूर की film जो 14 अप्रैल को रिलीज होने वाली थी, साउथ एक्टर यश के केजीएफ चैप्टर 2 से टकराव से बचने के लिए डर के मारे पोस्टपोन कर दी गई है। वहीं अब चोरी का बड़ा इल्जाम लगने से इस film पर खतरों के बादल मंडराए और अब देखना होगा कि 13 अप्रैल को इस मामले की क्या सुनवाई होती है।